सवाल करते हैं, उसके बाद formal charge की concept की तरफ चलेंगे पहला सवाल, तो चलिए, कौन देता है इसका जबाब विच अमंग फॉलोविंग कैमिकल बॉंड वर डिस्क्राइब बाइ कॉसल लुइस, आपको बताना है इनमें से कौन है इसका, जल्दी सी बताओ, कौन बच्चा आंसर देगा इनमें से कौन सा ऐसा बॉंड है, जिसको आप Lewis, कॉसल लुइस थियोरी से आप उसको दिखा सकते हो metallic bond, polar covalent bond, coordinate bond and covalent bond तो answer is, D, yes, D, बिल्कुल सही, ionic और covalent bond को एक और बात बता देता हूँ coordinate bond is nothing but a kind of covalent bond, coordinate bond भी एक तरह का covalent bond ही होता है और Lewis थियोरी से आप लोग, जो की octate rule जिसने दिया था, उसमें ionic और covalent दोनों तरह के bond को दिखा सकते हो amazing, answer is का क्या बनेगा, D, बहुत बढ़िया तो Lewis यही तो कहता था, कि bond की formation होती इसलिए ताकि, ताकि atom अपने octate पुरा कर सकें किस वे से, या तो share करके, या फिर electron का complete transfer करके अगला सवाद, if the atomic number of an element is 14, अगर किसी element का atomic number 14 है find the total valence electron, 14 किसका होता है, जरह बताओ, silicon, तो valence electron कितने होंगे silicon की case में, जल्दी सी बताओ, that's very easy, तो आपको बताना है, silicon की case में valence electron कितने है, तो आपको बताएता हू, 14, तो यह silicon, जो कि carbon के just अगर, carbon के valence electron 4 होते है, तो silicon के थोड़ी change हो जाएंगे, वो भी कितने रहेंगे, चाच-चाच-चाच, चाच, अंसर क्या बनेगा C, मने, कतपा, बहुत बढ़िया, कतपा अगले सवाल की तरफ चलता है, तीसरा सवाल, तीसरा सवाल आप से पूछा गया है, in NO3- आयन, the number of bond pairs of electron of nitrogen atoms R, आपको पूछा गया, NO3 minus iron में, number of bond pairs of electron, number of bond pairs of electrons on nitrogen atom R, NO3 minus iron में, number of bond pairs of electron nitrogen atom के respect में कितने हैं, तो देखो, NO3 minus की structure आप बनाते हैं, चलो, तो यह हुआ nitrogen, bond कैसे कैसे बनेगा, एक तो 3 oxygen है, टोटल, ठीक है, HNO3 में, NO3 minus 3 oxygen है, टोटल, तो in that case, कैसे बनाओगे, आपलो, मुझे बताइए, तो एक तो double bond बन जाएगा, तिखाई दे रहा है, चार bond से ज़्यादा तो बनाएगा ही नी, तो NO3 minus में, एक double bond होगा, जिसमें nitrogen क्या करेगा, दो electron share कर देगा, सही है, और एक single bond बनाएगा, क्योंकि, एक oxygen के पास, और एक extra पूरा होता है, अब आप देखिए, इस nitrogen के पास, दो electron बचें, समझ मा गया, और एक oxygen है, यहाँ पर extra, जिसको दो electron चाहिए, सही है, तो in that case, क्या होएगा, आप खुदी बताओ, यहाँ पर एक coordinate bond बनेगा, और यहाँ पर दो electron share हो जाएगे, समझ मा गया, तो जो structure बन के पूछे हैं, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, आठ, होगया ना answer इसका, bond pairs of electron, आठ answer हुआ, nitrogen ने कितने bond बनाया है, चार, आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ, आप लोग लिख लीजिए, जिंदगी में काम आएगा, nitrogen चार bond से जादा नहीं बना सकता, पहली चीज तो यह है, चार bond से जादा वो बना नहीं सकता, nitrogen cannot make more than four bonds, पहली चीज तो यह, और इसमें से भी तीन bond तो क्या होंगे, covalent, और चोथा bond क्या होगा, पक्का coordinate, यह लिख लो, यह मेरा experience है, मैं आपसे आज share कर रहा हूँ, nitrogen चार bond से जादा नहीं बनाता, जिसमें पूछा गया था, bond pairs of electrons, pairs पूछे न, 8 electron है, total तो pair कितने होगे, 4, अच्छा, oh my god, अब अपता लगया, Arvind sir, बुड़े हो चुके, एकदम number one बुड़े हो चुके, ठीक है, मिरे को Amitabh Bachan को वो याद आता है, बुड़ा होगा तेरा बाप, लेकिन क्या करें बुड़े हो च total pairs sharp हुए, है न, तो, sir, बुड़े हो चुके हैं, बुड़े, अगले वाले सावल पर चलते हैं, 4th number question, how many lawn pairs are there in carbon molecule, carbon monoxide molecule, इसका जवाब दो, इसका जवाब दो, देखी कितने लोग देते हैं, carbon monoxide molecule में कितने lawn pairs हैं, कितने lawn pair, अभी pair कुछा है आपसे, और अभी इस उलू के पठे ने pair के हिसाब से गला जवाब दिया, तो, सची कह रहा हूँ, बुड़ा तो, मैं हुआ हूँ, लेकिन सच बता रहा हूँ, मैं, वाट लगा दूगा इसकी, तो, क्या answer बनेगा, आप से पुछा, how many lawn pairs are there in carbon monoxide, only two lawn pairs, कितना answer आएगा, thank God, यह सही है, two lawn pairs, बेटा, two, answer इसका क्या होगा, यह मने apple, कैसे आया तू, अब देको carbon monoxide की structure सब को पता होना चीए, एक है carbon, एक होता है oxygen, अब यहाँ पर सबसे पहले तो एक double bond बनता है, और एक coordinate bond बनता है, सबको समझ मैं है, इसमें carbon के पास भी एक lawn pair होता है, और oxygen के पास भी एक ही lawn pair बसता है, इसकी उ बहुत बढ़िया, amazing, four डाला तुम लोगोंने, अब अगया सवाल, पाच्वा सवाल, how many lawn pairs and bond pairs of electrons are observed in NF3, आप से पुछा गया, how many, बहुत बढ़िया सवाल है, how many lawn pairs of electron and bond pairs of electron are present, या observed in NF3, NF3 में कितने lawn pairs of bond pairs of electron present है, जल्दी सी बताओ, शाबाश, जल्दी सी बताओ, शाबाश, क्या answer बनेगा इसका, बहुत बढ़िया, NF3 में कितने lawn pairs और कितने lawn pairs of electron है, तो चलो मैं आपको बताता हूँ, जिसको नहीं बता, देखो सबसे बहले तो nitrogen है, answer में इसको बताता हूँ, ये लीजिए answer, अब सवाल है कि A answer क्यों आया, बहुत बचा रहता है, और फिर एक आया, तीन फ्लोरीन लगा रखें नो ने यहाँ पर, तीन फ्लोरीन लगा रखें, सही है, ये तीन फ्लोरीन है, अब फ्लोरीन खुद तो अकेला नहीं होता है, इसके पास साथ में से एक electron उस ने share किया यहाँ पर, तो छे electron बचे रह जाते हैं उनके पास, छे electron का मतलब हर एक फ्लोरीन के पास, बेसिकली क्या होते हैं, तीन लोन पेर्ज होते हैं, हर एक फ्लोरीन के पास, तीन लोन पेर्ज होते हैं, तो तीन इसके पास हैं, तीन इसके पास हैं, तीन इसके पास हैं, और एक इसके पास हैं, तो टोटल कितने हो गए, दस तो दस तो lawn pairs हो गए प्लस यहाँ पर bond pairs की बात कर लेते हैं यह देखो तीन bond pairs आपको दिखाई दे रहे तो 10 or 3 answer आना था that's very easy, easy peasy बहुत बढ़िया, कमाल कर दिया तुम लोगा